नमस्कार, Kartavyapath में आप सभी का स्वागत है। दुनिया के कई देशों में ईवी यानी इलेक्ट्रिक वाहन का चलन बढ़ता जा रहा है। इलेक्ट्रिक और हाईब्रिड वाहनों को बढ़ावा देने के लिए भारत में भी खास योजना शुरू की गई है। फास्टर एडॉप्शन एंड मैन्युफैक्चरिंग ऑफ hybrid and electrical vehicle योजना यानी फेम भारत को किफ़ायती और हरित परिवहन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। वर्तमान में इसका अच्छा परिणाम देखने को मिल रहा है। सरकारी सहायता मिलने से निजी दो पहिया और चौपहिया वाहनों के प्रयोगकर्ता बढ़ रहे हैं। वहीं सरकार की इस योजना में ईवी खरीदने पर ही नहीं, बल्कि charging infrastructure, vehicle manufacturing, local manufacturing आदि पर भी सरकार द्वारा सब्सिडी दी जा रही है। इससे शहरों में गरीब और मिडिल क्लास को धुएँ वाली बसों से मुक्ति मिल रही है। एक अप्रैल 2015 को शुरू की गई फेम इंडिया योजना से जनता जनार्दन को सब्सिडी तो राष्ट्रीय ईंधन सुरक्षा मिशन और भारत के नेट जीरो लक्ष्य को मजबूती मिल रही है। केंद्र सरकार ने हाईब्रिड एंड इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा देने और राष्ट्रीय ईंधन सुरक्षा के उद्देश्यों के लिए 2013 में नेशनल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन योजना 2020 की शुरुआत की थी। इसके अंग के रूप में भारी उद्योग मंत्रालय ने 2015 में हाईब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहनों के विनिर्माण और उपयोग को तेजी से बढ़ाने के लिए फेम इंडिया योजना की शुरुआत की। इसके पहले चरण की शुरुआत 2015 में हुई, जो 31 मार्च 2019 तक चली थी। सरकार ने इस योजना के पहले चरण के लिए आठ सौ पचानवे करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया था। इस योजना का मूल उद्देश्य है कि तकनीकी विकास करते हुए मांग को बढ़ावा मिले। वहीं पायलट प्रोजेक्ट और चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर विकसित करने पर भी इस योजना में जोर दिया गया था। नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य और ईंधन का आयात पर खर्च होने वाली विदेशी मुद्रा की बचत के उद्देश्य को पहले चरण में काफी मजबूती मिली। इससे ये लाभ हुआ कि देश भर में इलेक्ट्रिक वाहनों के खरीदार बढ़े। वहीं राज्यों में भी सरकारों ने आम बसों की उपेक्षा इलेक्ट्रिक बसों को सेवा में शुरू करने का फैसला किया। राज्यों व लोगों की बढ़ती भागीदारी को देखते हुए केंद्र सरकार ने भी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर में बढ़ोतरी की। बता दें कि इस योजना का दूसरा चरण 1 अप्रैल 2019 से शुरू हुआ है, जो कि मार्च 2024 तक जारी रहने वाला है।
योजना के दूसरे चरण के लिए सरकार ने दस हजार करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया है। वहीं फरवरी 2023 तक फेम इंडिया के तहत राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को 7000 से अधिक इलेक्ट्रिक बसें खरीदने की अनुमति मिली है। सरकार ने ई वाहनों को प्रोत्साहित करने के लिए लगभग 10 लाख से अधिक इलेक्ट्रिक हाइब्रिड निजी वाहनों की खरीद में सब्सिडी दी है। फेम इंडिया के जरिए मिलने वाली इन मदद की बदौलत देश में दिसंबर 2022 तक बीस लाख चालीस हजार इलेक्ट्रिक वाहन पंजीकृत हुए, जिनमें सबसे अधिक वर्ष 2022 में छह लाख अट्ठाईस हजार दोपहिया और तीन लाख अड़तीस हजार तिपहिया वाहन शामिल हैं। इस योजना के पहले चरण की बात करें तो पहले चरण में ही दो लाख अस्सी हजार से अधिक इलेक्ट्रिक वाहनों को सड़कों पर उतारा गया। योजना के पहले चरण में ही इतने इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड वाहनों को खरीदा गया, जिसके लिए सरकार ने तीन सौ उनसठ करोड़ रुपए की सब्सिडी भी दी। सरकार की मदद से 425 इलेक्ट्रिक व हाइब्रिड बसें देश भर में शुरू की गईं। इतनी बड़ी संख्या में उतारी गई बसों के लिए चार्जिंग स्टेशनों की सुविधा में भी इजाफा किया गया। चार्जिंग स्टेशनों का इंफ्रास्ट्रक्चर सुधारते हुए 520 चार्जिंग स्टेशनों को मंजूरी दी गई थी। इस योजना के दूसरे चरण में दिसंबर 2022 तक सात लाख छियासठ हजार से अधिक वाहनों को सब्सिडी मिल चुकी है। योजना के तहत अब तक इन वाहनों के लिए 3,311 करोड़ रुपए की सब्सिडी दी गई है। देश के पैंसठ शहरों में 6,315 ई बसों और अड़सठ शहरों में 2,877 चार्जिंग स्टेशनों के निर्माण की मंजूरी दी जा चुकी है। देश में ई वाहनों का क्रेज भी बढ़ा है। दूसरे चरण में 132 इलेक्ट्रिक वाहनों के मॉडल का पंजीकरण किया गया है। सरकार ने कई कदम उठाए हैं ताकि इलेक्ट्रिक वाहनों को बढ़ावा मिल सके। इसके तहत ऑटोमोटिव क्षेत्र के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना को मंजूरी दी है, जिसमें इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए 18% तक प्रोत्साहन राशि दिए जाने का प्रावधान है। जनता और ग्राहकों की सुविधा का ध्यान रखते हुए बैटरी या इथेनॉल से चलने वाले वाहनों को भी परमिट की आवश्यकता से छूट दी गई है। बैटरी से चलने वाले वाहनों के पंजीकरण प्रमाण पत्र जारी करने, नवीनीकरण करने या नए पंजीकरण चिन्ह के शुल्क में छूट दी है। सरकार ने जीएसटी के क्षेत्र में बड़ी राहत दी है, जिसके तहत इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने पर जीएसटी 12% से घटाकर 5% किया गया है। वहीं इलेक्ट्रिक वाहनों के चार्जर और चार्जिंग स्टेशनों पर जीएसटी घटाकर 18% से 5% किया गया है। गौरतलब है कि इस योजना का लाभ उठाकर आम आदमी को इलेक्ट्रिक व्हीकल सस्ते दामों पर मिल रहे हैं। सब्सिडी लगने के बाद गाड़ियों की कीमतों में कई हजार रुपए का फर्क देखने को मिला है। इसके अलावा पेट्रोल और डीजल को भरवाने में लोगों के महीने में काफ़ी रुपए खर्च होते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक व्हीकल इस्तेमाल करने वाले ग्राहकों को ईंधन की तुलना में काफ़ी कम रुपया खर्च करना पड़ता है। ईवी खरीदने वाले लोग पर्यावरण को सही रखने में मदद कर रहे हैं, क्योंकि ईंधन से चलने वाली गाड़ियां अधिक प्रदूषण पैदा करती हैं। आज के लिए Kartavyapath में इतना ही। अगले सप्ताह किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।